आज के इस वीडियो के अंदर आप सीखेंगे किस तरह से ट्रेन के टिकट को आप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपने IRCTC पे आपने कोई टिकट बनाया है और आपका टिकट खो चुका है तो आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, आपने जिस IRCTC ID से अपना टिकट बनाया है उसको लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको माय अकाउंट में चले जाना है और यहाँ पर दोस्तों माय प्रोफाइल में आना है और माय प्रोफाइल के नीचे आप दोस्तों देख सकते हैं माय ट्रांजैक्शन। तो इसके अंदर जब आप आएंगे तो आपको नीचे यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं लास्ट ट्रांजैक्शन डिटेल और बुक टिकट हिस्ट्री। तो दोस्तों आपको बुक टिकट हिस्ट्री पर आपको क्लिक कर देना है। तो इसमें आप दोस्तों जितने भी टिकट बुक करेंगे आपको सारा टिकट यहाँ पर शो होने लगेगा। ऑल जर्नी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, ऑल जर्नी में भी और अपकमिंग में भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका टिकट शो होने लगेगा और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं PNR नंबर के बगल में एक प्रिंट टिकट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे क्लिक करते हैं आपके सामने ये टिकट आ जाएगा और सिंपली दोस्तों इसको आपको प्रिंट कर लेना है और आपको सेव कर लेना है। तो दोस्तों इस तरह से आप आसानी से अपने खोए हुए टिकट को आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं इस वीडियो के अंदर आपने सीख लिया होगा कि इस तरह से ट्रेन के टिकट को आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि आपको नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।